विधायक प्रताप ग्रेवाल ने प्रात्मिक स्वास्त केंद्र राजोद का किया और्चक निरिक्षन सरदार पर विधायक प्रताप ग्रिवाल द्वारा प्रात्मिक स्वास्त केंद्र राजोद का और्चक निरिक्षन किया गया विधायक ग्रेवा स्वास्त केंद्र पहुंचे जहां पर डॉक्टर राहुल यादव से चर्चा की स्वास्त केंद्र में ड्रेसिंग रूम नहीं होने से महिला प्रसादन के बरामदे में ही अस्थाई ड्रेसिंग रूम बना दिया गया जिससे महिलाओं को प्रसादन में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है बाउंडरी वॉल नहीं होने से शाचा की भूमी पर अतिकरमन हो रहा है चिकेटसा निवास भी जड़धर अवस्था में हैं कंप्योटर कक्ष एवं टेली मेडिशन कक्ष एक ही रूम में संचालित किया जा रहा है नस्बंदी ओपरेशन थेटर के संसादन उपलब्द होने के बावजूद उच इस तर से अनुमती नहीं मिलने के कारण नस्बंदी ओवं ओपरेशन सुविधा प्रारम नहीं हो रही है डॉक्टर राहुली अदव सेक्टर सुपर्वाइजर रमेश बूरिया द्वारा विधायक ग्रेवाल को स्वास्त केंद्र में उपलब्द संसादनों एवं आविशक संसादनों आविशक कारियों की जानकारी दी गई विदायक ग्रेवाल ने कहा कि राजोट स्वास्त केंद्र पर आवशक संसाधनों एवं आवशक कारियों के लिए शीगर ही वरिष्ट अधिकारियों को अवगत करवाया जाएगा इस दोरान कई कार्यक करता उपस्तेत रहे तो जो लागत आप लगा रहे हैं वो लागत आपकी चार साम में निकल आई